बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार से कनौर noodle sandwich की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी बन के तैयार होते हैं। आपने noodles तो अमूमन बहुत दफ़ा खाए होंगे, लेकिन आपने उसके जो सैंडविचेस हैं वो नहीं खाए होंगे। तो चलें हम रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमें एक फ्राई पैन चाहिए, उसमें हमने एक गिलास पानी डालना है, उसको उबालने के लिए छोड़ देना है। जब उसमें उबाल आने लगे तो हमने एक पैकेट noodles और उसके अंदर जो मसाला मौजूद होता है वो इसमें मिक्स कर लेना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है कि noodles नरम नरम हो जाएं। इसके बाद हम इसमें सब्ज़ियाँ मिक्स करेंगे। सब्ज़ियों की क्वांटिटी तमाम की सेम होती है। उसमें आता है capsicum, carrot और cabbage और साथ ही साथ थोड़ा सा zeera. इसमें और मसाले मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम इसमें डालते हैं चिली सॉस, सोई सॉस और सरका और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर उसके बाद इसमें बारी आती है one tablespoon black olives mix करने की और साथ ही साथ हम इसमें एक स्लाइस जो cheddar cheese है वो मिक्स कर लेते हैं। cheddar cheese और पानी को हम खुश्क होने तक पकाएंगे। जब ये इसमें मेल्ट हो जाए तो इसको हम साइड पे रख लेते हैं। अच्छा, अब इस स्टेज पे अगर किसी को noodles पसंद है तो ये बहुत ही मज़ेदार noodles रेडी हैं और ये स्टफिंग जो भी हम अंदर सैंडविचेस के अंदर करेंगे ये उसकी स्टफिंग भी है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हम जो सैंडविचेस हैं उसकी coating तैयार करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए एक अदद अंडा, आधा ग्लास दूध, नमक, zeera और काली मिर्च। इसको हम अच्छे से पेंट लेते हैं। अगर किसी को ये coating पसंद नहीं है तो वो इसको इसी तरह भी बग़ैर coating के भी जो इसके सैंडविचेस हैं वो रेडी हैं और वो खा सकते हैं। अब हम लेंगे दो अदद sandwich ब्रेड के स्लाइसेस। उस पर मैंने जिंजर सॉस जो है वो स्प्रेड की है। आप इस पर mayonnaise भी स्प्रेड कर सकते हैं। और उसके बाद जो हमने noodles की coating तैयार की थी हम इस पर इस पर इवनली जो है स्प्रेड करते हैं। और जो इसके ऊपर वाली ब्रेड है उस पर मैंने mayonnaise स्प्रेड किया है। अच्छे से इसको हम सेट कर लेते हैं। और उसके बाद जो अंडे की coating हमने तैयार की है उसमें हम इसको डिप कर लेते हैं। दोनों साइड्स पे डिप कर लें और फ़ौरन ही आप इसको पैन पे ट्रांसफ़र कर लें। मैंने जो पैन था उसको ऑलरेडी हमने मैंने चूल्हे पे रख दिया था, उसमें ऑयल डाल दिया था, क्योंकि ये अंडे से नरम हो जाते हैं तो फिर इसके टूटने का ख़तरा होता है। इसको फ़ौरन ही आपने ट्रांसफ़र करना है। और बस इस तरह से इसको हल्की आंच पे मैंने एक साइड पे बना लिया था। अब दूसरे साइड पे भी इसको अच्छे से पका लेते हैं ताकि इसमें अंडे की जो स्मेल है वो ना रहे। बार बार मैं इसको फ्लिक कर रही हूँ कि अंदर और बाहर से अच्छे से तैयार हो जाए। और फिर मैंने इसको कटिंग बोर्ड पे शिफ्ट करना है। इसको हम sandwich की शेप में, किसी भी शेप में जो आपको पसंद है उसमें काट लें। <clears throat> और ये बहुत ही मज़ेदार से नूडल स्टफ़ जो सैंडविचेस हैं वो रेडी हैं।
इसको केचप से टॉप कर लीजिए और ये बहुत ही मज़ेदार सैंडविचेस रेडी हैं। I hope आपको मेरी रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह।